Hello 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 hello, light ज़्यादा चल रही है <laughs> एक second. Hello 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 hello, हाँ जी, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। तो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बेहतरीन होंगे और asl के साथ आपकी पढ़ाई शानदार चल रही होगी। तो आज हम लोग organic chemistry का दूसरा इफेक्ट पढ़ेंगे, अनुनाद प्रभाव। और आज दिवाली से पहले की आपकी आखिरी क्लास है। ट्वेल्थ वाले बच्चों की तो कल भी क्लास है, उनकी तो तीन चार घंटे की मेगा वन शॉट मैंने रखी है। हेलो एल्केन हेलो अरीन जो आपका ऑर्गेनिक का ट्वेल्थ का चैप्टर होता है, उसके सारे एनसीईआरटी क्वेश्चंस कराऊंगा कल। आप लोगों के पे इतना जुर्म इस साल नहीं कर रहे, अगले साल आप भी जब बोर्ड में आओगे तो आपको भी छुट्टियाँ कम मिलेंगी दिवाली की। वैसे दिवाली की बेसिकली छुट्टियाँ आपको मिलती हैं धनतेरस की, अर्थात कल की, छोटी दिवाली, बड़ी दिवाली, ये तीन आपकी मेजर छुट्टियाँ होती हैं। तो ये तीन छुट्टियाँ मिलती हैं इलेवेंथ क्लास के बच्चों को, और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए ज़्यादा बड़ा अवकाश नहीं रहता, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास के जो बच्चे हैं उनकी पढ़ाई सीरियस होती है, तो उन्हें केवल दो ही दिन मिलते हैं, एक छोटी दिवाली और एक बड़ी दिवाली। तो चलिए कोई बात नहीं, आप लोग अभी छोटे हो तो बढ़िया से पटाखे वटाखे फोड़ना, सेफ रहना, है ना, और इन्जॉय करना दिवाली को, क्योंकि बेटा नेक्स्ट ईयर तो ना वैसे भी दिवाली इन्जॉय नहीं कर पाओगे, इतने अच्छे से नहीं कर पाओगे, क्योंकि दिमाग में टेंशन बहुत रहने वाली है। हालांकि asl से पढ़ोगे तो टेंशन कम रहेगी, कॉन्फिडेंस ज़्यादा रहेगा, बट फिर भी मैं भी सजेस्ट करूँगा कि इस बार दिवाली जितना हो सकता है उतना अच्छे से एंजॉय करके मनाओ, ताकि नेक्स्ट ईयर की कसर भी इस साल ही निकाल लेना, ठीक है। चलो तो शुरू करें बेटा। कैसे हो सभी लोग? बढ़िया एकदम। इलेवेंथ क्लास के बच्चों को बिना उनका मकसद याद दिलाए मैं कभी भी क्लास शुरू नहीं करता। कमेंट करके बताओ क्या मकसद है आपका। इलेवेंथ क्लास के बच्चों को उनका मकसद जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ऐसा मेरा पर्सनली मानना है। इलेवेंथ क्लास के बच्चे इसलिए पढ़ रहे हैं, वास्तव में उनको अच्छे से पता है कि अभी वो कक्षा ग्यारह में है और बहुत जल्द वो जाने वाले हैं कक्षा बारह में, और दो हज़ार पच्चीस में उन्हें दो बड़े काम करने हैं। मैं हर बार उन्हें याद दिलाता हूँ, मैं हर बार इलेवेंथ क्लास के बच्चों को साफ-साफ कहता हूँ कि आप साधक हो और आपकी साधना शुरू हो चुकी है, इसलिए मैंने इस सीरीज़ का नाम भी साधना सीरीज़ रखा था। तो दो हज़ार पच्चीस जो है उसमें आपको दो बड़े काम करने हैं। एक तो आपको बोर्ड में सौ में से सौ लाना है, जो कि कोई मुश्किल काम नहीं है आपके लिए है, जेई और नीट की तैयारी, और इसके लिए आपका आने वाला है आशा बैच, आशा दो हज़ार पच्चीस।
इसमें एनरोल करते ही आपको हम इलेवेंथ क्लास से ही तैयार करेंगे अप टू ट्वेल्थ क्लास। ट्वेल्थ में जाने के बाद तैयारी शुरू नहीं करनी है, इलेवेंथ में होते ही, इलेवेंथ में होते से ही 2025 की तैयारी शुरू करनी है। ये एएसलियंस को इस बार करना है, ये हिंदी माध्यम के बच्चों को इस प्रकार करना है। और ये जो चीज़ है ना, यही आपको अलग बनाएगी उन सब लोगों से जो बाद में तैयारी शुरू करेंगे। तो आपको अपनी तैयारी बहुत टाइम पे शुरू करनी है और इस बार asl में भी संकल्प है कि हम भी आपकी तैयारी बहुत जल्दी शुरू करवाएंगे। इसलिए आपको इस दिवाली की छुट्टियों के ठीक बाद अपना batch देखने को मिल जाएगा आशा 2025, जिसमें आप एनरोल होकर के डेढ़ साल हमारे साथ पढ़ाई कर सकते हो और सीधा टारगेट लेके चलेंगे 2025 का। ये सब इसलिए किया जा रहा है ताकि आप लोगों को जेई और नीट में सिलेक्शन दिलाना आसान हो जाए, क्योंकि देखो दो ही इसमें सारा खेल समय का है। जितना समय को सही तरीके से पकड़ के चलोगे उतना आप बढ़िया से करोगे। मैं हमेशा कहता हूँ कि जेई और नीट में सबसे इंपॉर्टेंट होता है टाइम, टाइम और केवल टाइम। जो बच्चा एक चैप्टर को चार बार रिवाइज कर गया, ये मैं आपको मास्टर स्ट्रेटेजी दे रहा हूँ IITJEE की, जो चैप्टर आपने कोई भी चैप्टर चार बार अगर रिवाइज कर लिया, टॉप हंड्रेड में रैंक आ जाएगी आपकी। अब चार बार कैसे रिवाइज कर सकते हो? दो बार क्लास ट्वेल्थ, एक बार आपने पढ़ा, एक बार आपने इलेवेंथ में रिवाइज किया, एक बार आपने उसको ट्वेल्थ में रिवाइज किया और एक बार एग्जाम से पहले रिवाइज किया। ऐसे अगर आप एक भी चैप्टर, हर चैप्टर को चार बार रिवाइज कर लोगे, बात बन जाएगी। और ऐसा कर पाना बहुत मुश्किल होता है, इसीलिए हम इलेवेंथ से ही आपकी पढ़ाई शुरू करेंगे ताकि आप ये चीज़ अचीव कर सको। ठीक है भाई। और इन सब के लिए तो इन सब के लिए तो आपको एक ही बात का ध्यान रखना पड़ेगा। क्या बात का ध्यान रखना पड़ेगा? ये सब चीज़ें आती हैं जिद से। जब तक आपके अंदर जिद ही नहीं होगी मेरे भाई, कैसे कर पाओगे? तो इसलिए हैशटैग जिद कर इज़ द की। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में आ जाना चाहिए हैशटैग जिद कर। कमेंट सेक्शन में अभी के भी आ जाना चाहिए हैशटैग जिद कर। ठीक है, चलो शुरू करें, शुरू करें बेटा। चलो लेट्स स्टार्ट द जर्नी. कहानी को शुरू करते हैं। आज हम Organic Chemistry का दूसरा सबसे बड़ा इफेक्ट पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है अनुनाद प्रभाव।
आपको मैंने बताया था कि Organic Chemistry में काफ़ी अच्छे अच्छे प्रभाव हैं जिनके बिना आप Organic Chemistry की किसी भी रिएक्शन को नहीं समझ सकते। तो उनमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रभाव है अनुनाद प्रभाव, जिसका अध्ययन अपन शुरू कर रहे हैं। तो चलिए हेडिंग लगाइए अनुनाद प्रभाव, जल्दी से। अनुनाद प्रभाव, इसको इंग्लिश में कहते हैं Resonance Effect. क्या बोलते हैं इसको इंग्लिश में? इंग्लिश में बोलते हैं Resonance Effect. चलो एक बात बताओ, आपको हमने बेंजीन की लुईस संरचना बनवाई थी, ध्यान है आपको? अगर अपन बेंजीन की लुईस संरचना बनाए तो कैसी बनती है? C H double bond C H single bond C H double bond, alternate double bond आता है ना, single bond C H double bond C H single bond C six H six. एक संरचना ये संभव है। इसके अलावा एक और संरचना संभव है। एक तो संरचना ये वाली संभव है जो मैंने आपके सामने बनाई है, एक और संभव है, वो कौन सी संभव है? वो ये वाली संभव है, C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H, ये भी वही है सी सी एच सिक्स। तो ये दो संरचनाएं, इनको ऐसे भी दिखा सकते हैं आप भाई। एक संरचना ये वाली संभव है और एक संरचना आपकी ये वाली संभव है। तो एक तो ये संभव है, एक ये संभव है। अब आपको एक मजे की बात बताऊं, हमें ऐसा लगता है ना कि ये वाली फर्स्ट वाली और सेकंड वाली, ये दोनों सही लुईस संरचनाएं हैं। हमें ऐसा फील होता है ये दोनों सही लुईस संरचनाएं हैं क्योंकि इनमें बॉन्ड वॉन्ड सब कुछ परफेक्ट है। आपको लुईस संरचना बनाना मैं चैप्टर नंबर फोर में सिखाया था, है ना। तो इसको देख करके अच्छे से फीलिंग आती है कि यार फर्स्ट वाली भी और सेकंड वाली भी दोनों ही परफेक्ट लुईस संरचनाएं हैं। ये वाली भी परफेक्ट लुईस संरचना है और ये वाली भी परफेक्ट लुईस संरचना है, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें अंदर से क्या फीलिंग आती है बेटा? हमें अंदर से फीलिंग आती है कि ये दोनों के दोनों फर्स्ट एंड सेकंड जो है, ये फर्स्ट एंड सेकंड दोनों सही लुईस संरचनाएं हैं, और जो कि हैं भी भाई, इसमें गलत बात नहीं है। ये दोनों जो हैं ये अपने आप में क्या है, सही लुईस संरचनाएं हैं।
पर आपको एक मजे की बात बताऊं जिसको सुन के आपके होश उड़ जाएंगे। आप इन दोनों को लुईस संरचना के हिसाब से देखेंगे तो ये दोनों परफेक्ट लुईस संरचनाएं हैं, परंतु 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 ये दोनों संरचनाएं बेंजीन के भौतिक एवं रासायनिक गुणों की व्याख्या नहीं कर सकती। ये दोनों ही अपने आप में सही लुईस संरचनाएं हैं, समझिएगा मेरी बात को प्लीज। ये दोनों ही अपने आप में सही लुईस संरचनाएं हैं, पर ये दोनों ही बेंजीन के रासायनिक और भौतिक गुणों की व्याख्या करने में असमर्थ है। मतलब ना तो इससे और ना इससे, दोनों से ही बेंजीन के ना तो रासायनिक गुणधर्मों की व्याख्या होती है ना ही भौतिक गुणधर्म की। सर क्या बोल रहे हो, अभी एग्जांपल देके समझाऊंगा, पर पहले इस बात को लिखते हैं। तो लिखो इसके साथ में कि ये दोनों संरचनाएं, ये दोनों संरचनाएं, ये दोनों संरचनाएं बेंजीन के भौतिक व रासायनिक गुणधर्मों की व्याख्या करने में असमर्थ हैं। ये दोनों संरचनाएं बेंजीन की भौतिक, बेंजीन की भौतिक, बेंजीन की भौतिक एवं रासायनिक, बेंजीन की भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्मों की व्याख्या करने में, गुणधर्मों की व्याख्या करने में असमर्थ है, है ना। मतलब ये अपन को लग रहा है कि ये वाली सही लुईस संरचना है, हमें लग रहा है कि ये वाली सही लुईस संरचना है, पर ये दोनों ही सही लुईस संरचनाएं नहीं है। वैसे हाँ एक मिनट, लुईस संरचना तो सही है, लुईस संरचना के हिसाब से तो सही है, हर कार्बन का अष्टक पूरा हो रहा है, सब कुछ है, परफेक्ट है, मतलब लुईस संरचनाएं तो सही है, पर इन दोनों से ना तो आप बेंजीन के भौतिक गुणों की व्याख्या कर सकते हो, ना आप इन दोनों से बेंजीन के रासायनिक गुणों की व्याख्या कर सकते हो। क्यों, क्या, कैसे, वो मैं अभी बताऊंगा आपको, बट मेरी बात समझ में आ गई कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि भाई ऐसा क्या हो गया कि हम लोग भौतिक और रासायनिक गुणों की व्याख्या नहीं कर पा रहे, है ना। इस चीज को चेक करते हैं कि सर ऐसा क्या हो गया कि हम भौतिक और रासायनिक गुणों की व्याख्या नहीं कर पा रहे। देखिए आपको एक बात बताना चाहेंगे कि कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की जो लंबाई होती है और कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की जो लंबाई होती है, ये मैं आपको बताना चाहूंगा। कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की लंबाई होती है 1.54 एंगस्ट्रॉम। कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की लंबाई कितनी होती है? 1.54 एंगस्ट्रॉम। और कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की लंबाई होती है 1.34 एंगस्ट्रॉम। सही है, ये फैक्ट है, मतलब ये मैंने आपको बता दिया। अब अगर अपन इन दोनों लुईस संरचनाओं को सही माने तो बेंजीन के अंदर तीन कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, तो तीन बंद लंबाइयां होनी चाहिए 1.54 एंगस्ट्रॉम। सही बात है। इसमें तीन डबल बॉन्ड दिख रहे हैं आपको, टक टक टक, तो तीन डबल बॉन्ड है, तो इस हिसाब से तीन बंद लंबाइयां होनी चाहिए 1.34 एंगस्ट्रॉम। क्या मैं सही बोल रहा हूं कि भाई कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की लंबाई होती है 1.54, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की होती है 1.34, तो तीन कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां 1.54 होनी चाहिए और तीन होनी चाहिए 1.34 एंगस्ट्रॉम। पर बेंजीन में बताऊं क्या होता है, बेंजीन में सारे कार्बन की बंद लंबाइयां सेम होती हैं और वो होती हैं 1.38, ना तो 1.34 ना 1.54, दोनों ही नहीं। तो यहां पे अपन बोल सकते हैं कि बेंजीन में लुईस संरचना के अनुसार, लुईस संरचना के आधार पे बोल लो भले, बेंजीन में लुईस संरचना के आधार पे तीन कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां 1.54 एंगस्ट्रॉम तथा तीन कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां 1.34 एंगस्ट्रॉम होनी चाहिए। सही है ना? तो तीन कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां बेटा क्या होनी चाहिए? तीन कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां होनी चाहिए 1.54 एंगस्ट्रॉम, क्योंकि तीन सिंगल बॉन्ड है इसमें कार्बन कार्बन के बीच में, और तीन कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां होनी चाहिए 1.34 एंगस्ट्रॉम, ऐसा होना चाहिए। परंतु परंतु बेंजीन में अब जो हो रहा है वो देखो, परंतु बेंजीन में सभी छह कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां समान हैं, सारी सारी इक्वल है। छह कार्बन कार्बन, छह की छह कार्बन कार्बन बंद लंबाइयां छह कार्बन कार्बन बंध लंबाइयां समान हैं एवं पता है कितनी है, 1.38 एंगस्ट्रॉम है, एवं 1.38 एंगस्ट्रॉम है। अब क्या कर लोगे भाई साहब, सारी कार्बन कार्बन बंध लंबाइयां सेम है, सारी की सारी, सारी की सारी कार्बन कार्बन बंध लंबाइयां सेम है और कितनी है, 1.38 एंगस्ट्रॉम। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब संरचना नंबर वन और संरचना नंबर टू बेंजीन के भौतिक गुणधर्मों की व्याख्या करने में असमर्थ है। भाई भौतिक गुणधर्म में क्या आता है, यही तो आता है, लंबाई, द्रव्यमान, आधार, घनत्व वगैरह वगैरह। तो अगर अपन भौतिक गुणधर्म की बात करें तो तीन लंबाइयां होनी चाहिए थी सिंगल बॉन्ड वाली, है ना प्यारे बच्चों, तीन होनी चाहिए डबल बॉन्ड, पर सारी सेम आ रही है, कितनी आ रही है, 1.38। तो इस पॉइंट के आधार पे मैं बात सबको बोल सकता हूं कि बेंजीन जो है उसमें लुईस संरचना के आधार पे भौतिक गुणधर्मों की व्याख्या नहीं हो पा रही। 1.38 ये कौन सी अजीब सी वैल्यू आ रही है और सारे सेम आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ, और ये प्रैक्टिकल निकल के आया है, इसका मतलब ये है कि संरचना नंबर वन एवं टू बेंजीन के भौतिक गुणों की व्याख्या नहीं कर सकते, बेंजीन के भौतिक बेंजीन के भौतिक गुणों की व्याख्या करने में बेंजीन के भौतिक गुणों की व्याख्या करने में असमर्थ है, बेंजीन के भौतिक गुणों की व्याख्या करने में असमर्थ। डन, कोई दिक्कत? ओके, चलो अब आगे बात करूं। अब ध्यान से देखना, एक अभिक्रिया होती है कि जैसे आपने कोई भी ऐसा यौगिक लिया जिसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, है ना, आपने कोई भी ऐसा यौगिक लिया जिसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, अगर आप इसकी क्रिया कराओगे Br2 से CCl4 की उपस्थिति में, समझना, हो सके तो याद ही कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, अभी रट्टाफिकेशन चल जाएगा इस टॉपिक में। आपके पास कोई भी सॉल्यूशन है, कुछ भी है आपके पास जिसमें आपने बी आर डबल बॉन्ड है, C double bond, C C double bond है, अगर सी सी डबल बॉन्ड है और आप उसकी रिएक्शन ब्रोमीन वाटर से, वैसे सी सी एल फोर हटा दो, ब्रोमीन वाटर से कराओ, चलो हटाओ, आसान रखते हैं, ब्रोमीन वाटर से करा रहे हो, बाद में पढ़ोगे आप इसके बारे में आगे कैसे होती है रिएक्शन, कुछ नहीं होगा, बॉन्ड ब्रेक होगा, एक बी आर यहाँ जाके लग जाएगा, एक बी आर यहाँ जाके लग जाएगा, इस प्रकार से। तो अगर हमारे पास सी डबल बॉन्ड सी है, समझना, अगर हमारे पास सी डबल बॉन्ड सी है और उसकी रिएक्शन हम ब्रोमीन वाटर से कराते हैं, तो कोई भी डबल बॉन्ड अगर उससे रिएक्शन कर रहा है तो दोनों ब्रोमीन जाकर के डबल बॉन्ड पे कार्बन डबल बॉन्ड ब्रेक होगा और दोनों ब्रोमीन जाकर के चिपक जाएंगे, दोनों जो आपके बी आर हैं वो जाके चिपक जाएंगे। हमने बेंजीन लिया, हमें लगा बेंजीन में डबल बॉन्ड है, दिख रहा है अपन को संरचना के हिसाब से, तो हमें लगा कि जब हम बेंजीन की रिएक्शन इस ब्रोमीन वाटर से कराएंगे, हमें लगा कि बेंजीन की रिएक्शन जब हम इस ब्रोमीन वाटर से कराएंगे तो मजा आएगा। कैसे मजा आएगा? बेंजीन की रिएक्शन जब हम इस ब्रोमीन वाटर से कराएंगे तो हमें लगा कि ये भी ऐसे अभिक्रिया करेगा, C double bond C break होगा, दोनों तरफ बी आर जुड़ेगा, पर हम क्या देखते हैं, यहां कोई अभिक्रिया नहीं होती, कोई अभिक्रिया नहीं। ये क्या हो गया? हमें तो लुईस संरचना में साफ साफ दिख रहा है प्यारे बच्चों कि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, और अगर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है तो उसे ब्रोमीन वाटर से क्रिया करनी चाहिए। अगर वो ब्रोमीन वाटर से क्रिया नहीं कर रहा है, इसका मतलब साफ है, इसका मतलब साफ है कि ये संरचना बेंजीन के रासायनिक गुणों की व्याख्या करने में भी असमर्थ है। भाई भौतिक गुण में तो पहले ही कांड हो गया, भौतिक गुणधर्म में तो पहले इन दोनों संरचनाओं की धज्जियां उड़ चुकी हैं, क्योंकि भौतिक गुणधर्म में जो बंद लंबाई है वो आई नहीं रही सही, गलत आ रही है। हाँ, अब हमको उम्मीद थी रासायनिक अभिक्रिया कम से कम इसके अकॉर्डिंग हो जाएगी, तो रासायनिक अभिक्रिया में डबल बॉन्ड दिख रहा है तो डबल बॉन्ड वाली रिएक्शन इसको देनी चाहिए, पर ये डबल बॉन्ड वाली रिएक्शन नहीं देता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये जो संरचना है ये बेंजीन के रासायनिक गुणों की व्याख्या करने में भी असफल है। तो फर्स्ट सेकंड, फर्स्ट सेकंड, अतः फर्स्ट सेकंड लुईस संरचना, फर्स्ट सेकंड लुईस संरचना, फर्स्ट सेकंड लुईस संरचना बेंजीन के, फर्स्ट सेकंड लुईस संरचना बेंजीन के रासायनिक गुणों की व्याख्या करने में भी असमर्थ है। बेंजीन के रासायनिक गुणों की, बेंजीन के रासायनिक गुणों की व्याख्या करने में भी, बेंजीन के रासायनिक गुणों की व्याख्या करने में भी असमर्थ है।
लो भाई हो गया कांड। ना तो इससे व्याख्या हो पा रही है, समझिए, ना तो इन संरचनाओं से व्याख्या हो पा रही है आपके भौतिक गुणधर्मों की, ना ही इस संरचनाओं से व्याख्या हो पा रही है आपके रासायनिक गुणधर्मों की। गयो से खेल खत्म, पैसा हजम, कोई मतलब नहीं है। ये दोनों संरचनाएं ना तो रासायनिक गुणों की व्याख्या कर सकती है ना भौतिक गुणों की व्याख्या कर सकती है। पहली स्लाइड समझ में आ गई। अब हम आगे बढ़ेंगे और अब हम हकीकत जानने की कोशिश करेंगे कि इसके पीछे आखिर असली कहानी कौन सी है। तो अब हम इसके पीछे की असली कहानी को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है, समझे। एक्चुअल में वो दोनों लुईस संरचनाएं जो सही गुणों की व्याख्या नहीं कर पा रही हैं, एक तो ये और एक ये, इन दोनों को लैंग्वेज में कहा जाता है अनुनादी संरचनाएं। क्या कहा जाता है बेटा? नोट करो कॉपी में, कमेंट सेक्शन में लिखो अदरवाइज। इन्हें कहा जाता है अनुनादी संरचनाएं। क्या बोलते हैं इनको बेटा? इनको बोलते हैं अनुनादी संरचना। मेरी बात ध्यान समझना। एक्चुअल में हमें लग रहा था कि यहाँ डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, ऐसा कुछ है। वास्तव में ये नहीं होता। वास्तव में बेंजीन की स्थिति कैसी है कि बेंजीन के बीच में एक, हर कार्बन के बीच में एक सिंगल बॉन्ड तो कंफर्म है। मतलब बेंजीन में हर कार्बन के बीच में आप जाके देखोगे तो हर कार्बन के बीच में एक डबल बॉन्ड कंफर्म है, वो तो है ही, सॉरी एक सिंगल बॉन्ड कंफर्म है। वो हर कार्बन के बीच में एक सिंगल बॉन्ड तो पक्का है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। हर कार्बन के बीच में, थोड़ी लाइन लंबी बड़ी बनाते हैं, हर कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड जो है, हर कार्बन के बीच में, हर कार्बन के बीच में, हाँ, हर कार्बन के बीच में एक सिंगल बॉन्ड कंफर्म है। अब क्या हो रहा है, अब जो कार्बन, हर कार्बन के पास पी भी है, तो इसके पास भी पी है, पी ऑर्बिटल है, इसके पास भी पी ऑर्बिटल है, जिसका एक डंबल ऊपर, एक डंबल, डंबल का एक हिस्सा ऊपर, एक हिस्सा नीचे, एक हिस्सा ऊपर, एक हिस्सा नीचे, एक हिस्सा ऊपर, एक हिस्सा नीचे, एक हिस्सा ऊपर, एक हिस्सा नीचे। अब क्या हो रहा है, अब जो पी के डंबल हैं, ऊपर वाले सारे डंबल आपस में मिलकर के पाईबंद बना रहे हैं। ये ऐसे नहीं दिखाना चाहिए ना, कलर चेंज करना चाहिए। हाँ, तो ऊपर के सारे डंबल, ऊपर के सारे डंबल मिलकर के क्या बना रहे हैं, पाईबंद बना रहे हैं, और नीचे के भी सारे मिलकर के पाईबंद बना रहे हैं।
इस प्रकार से। तो हमें ऐसा लग रहा था कि एक कार्बन दूसरे कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है, फिर सिंगल डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, ऐसा कुछ है। ऐसा ही नहीं, सिंगल बॉन्ड तो बना हुआ है पर दूसरा बॉन्ड सबके जो पी है, सबके पी ऊपर मिक्स हो गए और सबके पी नीचे मिक्स हो गए। तो सबके बीच में double single double single double single होने की जगह पार्श्व बंध बन गया, सबके बीच में थोड़ा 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 बंध बन गया। मतलब इन्होंने तो वो जॉइंट फैमिली वाला काम कर लिया कि सबने इलेक्ट्रॉनों को बराबर बांट लिया। तो पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को प्यारे बच्चों, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को सभी ने, जितने भी कार्बन थे, वापस सुनो, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को जितने भी कार्बन थे सभी ने बराबर बांट लिया। वाह क्या बात है, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को सभी कार्बन ने बराबर बांट लिया। तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में हम किसी के भी बीच में ये नहीं बोल सकते कि पूरा डबल बना हुआ है, हम ये बोलेंगे कि सबने पाई बॉन्ड को हल्का हल्का बांट लिया तो सबके बीच में dash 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 हो गया। अब इसको क्या कहा जाएगा? अब ये ना तो डबल बॉन्ड है पूरी तरह से, ना ये सिंगल बॉन्ड है पूरी तरह से, ये कहलाएगा पार्श्व द्विआबंध। क्या कहलाएगा बेटा? ये कहलाएगा पार्श्व द्विआबंध। अब क्या ये व्याख्या कर सकता है भौतिक और रासायनिक गुणधर्म की? जी हाँ, ये व्याख्या कर सकता है। कैसे कर सकता है सर? सोचो। पार्श्व द्विआबंध है, पार्श्व द्विआबंध का मतलब होता है ना तो बॉन्ड सिंगल है ना पूरी तरह से डबल है, तो ना तो 1.54 आएगा ना 1.34 आएगा, इसके बीच का कुछ आएगा 1.38, जो कि बिल्कुल सही है। दूसरी बात, सभी कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड लगभग बराबर शेयर हुआ है, तो सबके बीच में पार्श्व द्विआबंध है, तो सारी की सारी बंद लंबाइयां सेम आएंगी और कितनी आएंगी 1.38, ये भी ठीक है। तो इसका मतलब इसने भौतिक गुणों की व्याख्या कर दी। क्या ये रासायनिक गुणों की व्याख्या कर सकता है? बॉस ये डबल बॉन्ड है ही नहीं, ये कंफर्म डबल बॉन्ड है ही नहीं, कैसे रिएक्शन दे देगा? इसलिए रिएक्शन भी नहीं देता, बात खत्म। तो इसीलिए अब ये जो चीज है अपन कह सकते हैं कि इन दोनों का मिक्सचर है ये। देखो कभी डबल यहाँ है, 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 तो इन दोनों को मिक्स करेंगे ये बन जाएगा। तो इसे कहा जाता है अनुनादी संकर। ये सही संरचना है, इसको कहते हैं resonance, resonating structure, resonating structure. इन सबको मिलाकर के आप इसको बना सकते हो, तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से मिलके बनता है रेजोनेंस हाइब्रिड। कमेंट करो बेटा, बताइए।
अब ये वाली संरचना सही संरचना है, पार्श्व द्विआबंध है तो बंध लंबाई 1.38 एंगस्ट्रॉम और सभी की सभी सेम होंगी, और ये रिएक्शन भी नहीं देगा क्योंकि पार्श्व द्विआबंध है। हाथ ऊपर कर दो, कितनों को समझ में आ गया। हाँ बेटा बढ़िया, चलो कोई दिक्कत परेशानी है तो बता दो, नहीं है तो बात खत्म। ध्यान से देखना, गधा घोड़ा इन दोनों के गुण होते हैं, पता है किसमें? खच्चर में। लोगों को ये लगता है कि बेंजीन कभी ये है, कभी ये है और कभी ये है, जबकि हकीकत बताऊं क्या है, बेंजीन ना ये है ना ये है, बेंजीन यही है और इसमें इन दोनों के गुण हैं। जैसे खच्चर ऐसा नहीं होता बेटा कि खच्चर एक सेकंड के लिए घोड़ा है, फिर अगले सेकंड के लिए गधा है, फिर अगले सेकंड के लिए घोड़ा है, फिर अगले सेकंड के लिए गधा है, ऐसा तो नहीं होता ना। खच्चर इज खच्चर, खच्चर have the properties of both गधा एंड घोड़ा, but it is not converting in गधा एंड घोड़ा in just a one second. He is not a ghoda and in the other second he is not a gadha, he is actually खच्चर। समझिए बात को, वो खच्चर ही है। तो अनुनादी संकर सही संरचना है, ऐसा नहीं है कि अनुनादी संरचना आपस में मिलकर के कभी यह है कभी वो है, नहीं, यही संरचना है। हम समझने के लिए इनसे मिलकर के इसको बनाते हैं, इस बात को समझिएगा। तो खच्चर is real, it has the properties of both गधा एंड घोड़ा, okay, but it is not changing in गधा एंड घोड़ा after some time. It is खच्चर, it was खच्चर एंड it will be खच्चर। ये खच्चर ही रहेगा हमेशा, ये गधे घोड़े में नहीं बदलेगा, पर इसमें गधे और घोड़े दोनों के गुण होते हैं। Got it?
सही है बेटा, मस्त। चलो अब आपको ये सीखना पड़ेगा कि अनुनादी संरचनाएं कैसे बनाते हैं, क्योंकि जब आपको अनुनादी संरचनाएं बनानी आएंगी तो उनको मिक्स करके आपको अनुनादी संकर बनाना आएगा, और अनुनादी संकर बनाना आएगा तभी आप Organic Chemistry में रिएक्शंस को सही तरीके से जज कर पाओगे, क्योंकि अनुनाद संकर ही आपको एक यौगिक की सही जानकारी दे सकता है, है ना। तो अब अपन को क्या सीखना पड़ेगा बेटा, अब अपन को अनुनादित संरचनाएं बनाना सीखना पड़ेगा, फिर उन अनुनादित संरचनाएं से हमें संकर बनाना सीखना पड़ेगा, और कहानी इस प्रकार से आगे बढ़ेगी। बताइए, ऑल गुड, ऑल गुड और नॉट, बताओ कमेंट करके जल्दी से, और हेडिंग लगाओ अनुनादित संरचनाएं कैसे बनाएं। कर लिया बेटा, आगे बढ़े। चलो अब हेडिंग लगाओ अनुनादित संरचनाएं कैसे बनाएं। How to draw resonating structures. ये हमें सीखना पड़ेगा, इसके बाद ही हम आगे बढ़ पाएंगे जीवन में किसी भी चीज में। शुरू करें बेटा।
How to draw resonating structures शुरू करें। चलिए देखिएगा कैसे बनाएंगे, मज़ा नहीं आ जाए तो बताना। इसमें आपके पास सबसे पहले अलग अलग केस बनेंगे। इससे पहले मैं आपको Ashish Sir के कैप्सूल के रूप में कुछ बातें याद दिलाना चाहता हूं। यदि कार्बन चार बंद बनाए, है ना, इसी ऑन करना पड़ेगा, गर्मी लग उठ का है। हाँ, यदि कार्बन चार बंद बनाए तो उस पर कुछ नहीं आएगा, ठीक है। तो यदि कार्बन चार बंद बनाएगा, यदि कार्बन चार बंद बनाएगा तो उस पर कुछ नहीं आएगा। यदि कार्बन तीन बंद बनाए तो तीन चीजें पॉसिबल हैं। कार्बन सी एच थ्री का डॉट हो सकता है, कार्बन सी एच थ्री का पॉजिटिव हो सकता है और कार्बन सी एच थ्री का नेगेटिव हो सकता है। बताया था मैंने आपको। अब इन तीनों का भी अपना एक मतलब है, वो समझिए क्या है। कार्बन अगर सी एच थ्री का डॉट है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन कार्बन का खुद का है, ठीक है बेटा। अगर सी एच थ्री प्लस है, मतलब कार्बन का खुद का इलेक्ट्रॉन कोई ले गया। अगर सी एच थ्री नेगेटिव है, मतलब वहां पे वास्तव में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, एक इलेक्ट्रॉन खुद का और एक दूसरे का।
तो खुद का इलेक्ट्रॉन एक है, एक किसी और का है, तो वास्तव में वहां दो इलेक्ट्रॉन है, पर माइनस का वन ही क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि एक तो उसका खुद का है। तो आपको ये तीनों में पता होना चाहिए। ये आपको पुरानी में मैंने समझा रखा है, जब अपन लोग इसको बहुत डिटेल में पढ़ रहे थे तब मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि सी एस थ्री डॉट का मतलब क्या होता है, सी एस थ्री प्लस का मतलब क्या होता है और सी एस थ्री माइनस का मतलब क्या होता है। याद करो, क्या मैंने आपको ये बताया था स्टार्टिंग की क्लासेस में, मैंने आपको ये बात समझाई थी। बताइए याद आ गया? हाथों पर कर दिया करो याद आ जाए तो। अब इसमें जब आप अनुनाद करने जाओगे तो केस बनेगा A double bond B single bond C. अब कौन कौन से केस बनेंगे? सिंगल बॉन्ड सी पे डॉट हो सकता है, सिंगल बॉन्ड सी पे प्लस हो सकता है, सिंगल बॉन्ड सी पे माइनस हो सकता है, सिंगल बॉन्ड सी के बाद डबल बॉन्ड हो सकता है, सिंगल बॉन्ड सी के बाद ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है। ये सारे ऑप्शन संभव है। और सिंगल बॉन्ड सी पे लोन पेयर भी हो सकता है। लोन पेयर का मतलब होता है एकाकी युग्म। यहाँ सी का मतलब कार्बन नहीं है, बी का मतलब कार्बन नहीं है, ए का मतलब कार्बन है, सिंपल है ए बी सी। तो ये सारे केस बनते हैं कि A double bond B single bond C पे डॉट हो सकता है, प्लस हो सकता है, माइनस हो सकता है, डबल बॉन्ड हो सकता है, ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है और लोन पेयर हो सकता है। ये सारे केसेस हैं। अब अगले दस मिनट, अब अगले दस मिनट आपको बस मुझे सुनना है, भले ही समझ में नहीं आए। अगले दस मिनट आपको बस मुझे शांति से सुनना है, भले ही समझ में ना आए, ठीक है, बस सुनना है मुझे शांति से। अब मैं सारे केस बताता हूं आपको। जैसे C S two double bond C H single bond C H two पे डॉट, ये हो गया पहला case. C H two double bond C H single bond C H two पे प्लस, ये हो गया दूसरा case. C H two double bond C H single bond C H two पे माइनस, ये हो गया तीसरा case. C H two double bond C H single bond C H. अब उसके बाद डबल बॉन्ड भी तो आएगा। पहले लोन पेयर वाला ले लूँ, लोन पेयर वाला एन एच टू, इसके ऊपर आ गया लोन पेयर, ये वाला केस हो गया, ठीक है। और उसके बाद क्या लिख दूं, दिख रहा है? एक तो तुम लोगों की टेंशन और रहती है बोर्ड में कहाँ दिख रहा है कहाँ नहीं दिख रहा। अगला केस होगा C H two double bond C H single bond C H double bond C H two, तो ये आ गया double bond. Similarly last case होगा C H two double bond C H single bond C triple bond C H. क्या आप देख पा रहे हैं मैंने सारे केसेस को कवर कर लिया है? दस मिनट मेरे को सुनना है बस, समझ में नहीं आएगा पहले ही बोल रहा हूं, बस सुनो ध्यान से सुनो और मैं क्या कर रहा हूं उसको देखते जाओ। तो A double bond B single bond C पे, तो C H two double bond C H single bond C H two पे डॉट, सी एच टू पे plus minus lone pair double bond triple bond. चलिए अब आगे देखें।
अब क्या दूसरा केस बन सकता है वो बताता हूं मैं आपको। आपको पता है एक बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन नहीं बनता। अब मेरे को फॉलो करो, मुझे सुनते जाओ। आपको अच्छे से पता है ना कि एक डॉट से कभी भी बॉन्ड नहीं बनता, बॉन्ड के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं। तो ये डॉट आएगा उतर करके यहां पे, जब पूरा इलेक्ट्रॉन का युग्म उतर करके आता है तो अपन ऐसा एरो बनाते हैं। जब पूरा इलेक्ट्रॉन का युग्म निकल के आता है तो ऐसा एरो बनाते हैं। जब एक इलेक्ट्रॉन कहीं जाता है तो ऐसा एरो बनाया जाता है, मछली पकड़ने के लिए जो एरो काम में आता है ना उस टाइप का। तो इसको इंग्लिश में कहते हैं फिश हुक एरो। क्या बोलते हैं इसको इंग्लिश में? इसको इंग्लिश में बोलते हैं फिश हुक एरो। तो मछली पकड़ने के लिए जो एरो काम में आता है, मछली पकड़ने के लिए जो हुक होता है वैसा एरो बनाते हैं अगर एक इलेक्ट्रॉन की बात हो रही होती है। अब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएगा तो ये कार्बन पड़ोस वाले कार्बन को बोलेगा चल निकल, मुझे मेरे दोस्त के साथ बॉन्ड बनाना है। तो ये कार्बन इस कार्बन के साथ जो इलेक्ट्रॉन यूज किया हुआ है बंध बनाने के लिए वो राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर देगा और ये कार्बन अपना इलेक्ट्रॉन वापस ले लेगा। नन्हे से बच्चों के ऊपर इतनी सारी चीज़ें डाल दी, कैसे समझ में आएगा सर? बहुत सिंपल है, फोकस के साथ वापस देखो। ये इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हुआ, एक इलेक्ट्रॉन तो बॉन्ड बना नहीं सकता, तो इस कार्बन ने पड़ोस वाले अपने इलेक्ट्रॉन को इधर शिफ्ट कर दिया, अब बॉन्ड बन सकता है। इस बॉन्ड का एक इलेक्ट्रॉन ये कार्बन लेके गया तो ये इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का था, इसको वापस मिल गया। क्या स्थिति बन रही है बेटा देखो, C H two, C H two को मिल गया इसका इलेक्ट्रॉन, सिंगल बॉन्ड हो गया बीच में, और यहाँ इधर के इलेक्ट्रॉन इधर के इलेक्ट्रॉन से बॉन्ड बन गया, तो यहाँ पे बॉन्ड बन गया। इसको ऐसे कर दो, यही तो स्ट्रक्चर है। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे की क्या हुई, अनुनादी संरचनाएं। वेट करो, सब समझ में आ जाएगा। आराम से, कोई जल्दी नहीं। जब तक आप लोगों को पूरी बातें समझ में नहीं आएंगी तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे, चिंता मत करो।
बताओ बेटा। सर बीच बीच में गायब हो जाते हो क्यों? आपको नोट करने का समय देने के लिए, आपको स्क्रीन अच्छे से दिखे उसके लिए। चलो हो गया, इधर देखें, आगे बढ़े। ये कार्बन लुखा है साहब, कुछ नहीं है इसके पास। तो पड़ोस वाला कार्बन क्या बोलेगा कि मैं अपने इलेक्ट्रॉन को उधर लेके जा रहा हूं। ये वाला कार्बन अपने इलेक्ट्रॉन को लेके चला भी जाएगा तो उससे कुछ होगा नहीं, क्योंकि ये कार्बन अपना इलेक्ट्रॉन लेके जाएगा, इसके पास तो बॉन्ड बनाने के लिए इसका इलेक्ट्रॉन है ही नहीं। तो ये कार्बन इस कार्बन से रिक्वेस्ट करता है कि तू भी अपना इलेक्ट्रॉन दे दे भाई, वो बिल्कुल गरीब है। तो ये कार्बन, सुनना ध्यान से, ये कार्बन अपना इलेक्ट्रॉन भी लेके जाता है, इसका भी लेके जाता है, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आके बॉन्ड बनाते हैं। तो इसका लुक्कापन ये कार्बन दूर करता है एक तरह से, क्योंकि इस कार्बन ने तो अपने बॉन्ड को यहां से यहां शिफ्ट किया है बस, इस कार्बन ने अपने इलेक्ट्रॉन को इस कार्बन को दिया ताकि तू भी बंध बना सके। तो जो लुखापना है इस कार्बन का दूर किया इस कार्बन ने, तो इस पे आ जाएगा, इसका प्लस तो हट जाएगा, इसका लुखापना हो जाएगा, इस पे आ जाएगा प्लस। तो वापस समझाता हूं मैंने क्या बोला, जिन बच्चों की बातें बिल्कुल ऊपर से गई हैं मैं वापस समझाता हूं मैं क्या कहना चाह रहा हूं। भाई साहब बात ऐसी है कि ये कार्बन था लुखा, ठीक है, इस कार्बन के पास इसने कहा मेरे इलेक्ट्रॉन से काम चल जाएगा, तो इसने कहा यार तू तो अपना इलेक्ट्रॉन ले आएगा, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। तो इस कार्बन को इस कार्बन ने अपना इलेक्ट्रॉन दिया, तो समझिए बात को, इसने तो बस यहां से इलेक्ट्रॉन उठा के यहां रख दिया, इसको बॉन्ड बनाने के लिए इस कार्बन का इलेक्ट्रॉन मिला, तो लुखा हो गया ये वाला कार्बन। तो अब जो प्लस आएगा प्यारे बच्चों, वो प्लस आएगा इस कार्बन के ऊपर, ये डबल बॉन्ड हट गया और अब दोनों इलेक्ट्रॉनों से इन दोनों के बीच में बॉन्ड बन गया। तो इसकी अनुराधी संरचना ये हो गई, ठीक है। माइनस का मतलब होता है दो इलेक्ट्रॉन, सीधी सी बात है, एक खुद का एक किसी और का। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां पे आके बंध बना सकते हैं। ये दोनों इलेक्ट्रॉन जैसे यहां पे आके बंध बनाएंगे, इस कार्बन के हो जाएंगे पांच बंध, जो कि संभव नहीं है। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पे आ जाएंगे। यहाँ के दोनों इलेक्ट्रॉनों में से एक तो इसका खुद का है, एक किसी और का है, किसी और में इस कार्बन का है, तो इसके ऊपर आ जाएगा नेगेटिव। तो एक तरह से आप ये बोल रहे हो कि इस नेगेटिव से यहाँ पे बॉन्ड बनेगा, तो ये कार्बन अपने बॉन्ड को इस पे शिफ्ट कर देगा, तो स्थिति ऐसी बनेगी कि इस वाले पे आ जाएगा माइनस, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन तो खुद का था वो भी आ गया, एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन ने भी दे दिया, तो ये आ जाएगा C H double bond C H two. आई से मक्खन है बेटा, ओके। ये NH2 जो अपना इलेक्ट्रॉन यहां देगा, अब देखना ध्यान से, ये NH2 का लोन पेयर है, ये बॉन्ड यहां पे शिफ्ट कर जाएगा, वही सेम। तो इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन आ गए, एक खुद का आ गया, एक सामने वाले का आ गया, उसके बाद यहां बन गया डबल बॉन्ड। बस एक बात का ध्यान रखें, यहां NH2 पे प्लस आएगा, क्यों? क्योंकि NH2 ने खुद के इलेक्ट्रॉन दिए हैं, खुद के। NH2 के पास ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो खुद के हैं, तो खुद के इलेक्ट्रॉन किसी को दोगे तो आपके अंदर कमी तो होगी ना, इसलिए प्लस आया। सर फिर यहां पे प्लस क्यों नहीं आया, इसने भी तो इलेक्ट्रॉन दिए। भाई CH2 minus का मतलब क्या है, एक इलेक्ट्रॉन खुद का, एक किसी और का, तो किसी और का इलेक्ट्रॉन उसने दिया है। जैसे ये वो वाली वो वाली बात हो गई कि मैंने आपको दस रुपए दिए, आपने वो दस रुपए अपने पास रख रखे हैं, कोई और मांगने आया आपने उसको दस रुपए दे दिए, तो आपका कोई नुकसान होगा क्या? नहीं होगा। तो आपके पास जो दस रुपए थे, किसी और का इलेक्ट्रॉन था इसके पास, खुद का इलेक्ट्रॉन तो था ही, किसी और का था, तो किसी और के इलेक्ट्रॉन को सामने वाले को देकर किसने बॉन्ड बनाया, तो किसी और के दस रुपए किसी और को दे दिए। NH2 की बात करें तो ये दस रुपए NH2 के खुद के हैं, तो अगर NH2 के खुद के दस रुपए खर्च करोगे तो, तो उसके ऊपर कमी होगी ना।
वापस बताऊं, <laughs> इस पे नेगेटिव का मतलब क्या है, एक इलेक्ट्रॉन खुद का, एक सामने वाले का। तो कोई आके इसको दस रुपए देके चला गया, वो दस रुपए इसके पास पड़े, तो इसने अपने इलेक्ट्रॉन को तो यहाँ रखा और सामने वाले के दस रुपए इस कार्बन को दे दिए बंध बनाने के लिए, तो इसका कोई नुकसान थोड़ी हुआ। खुद का इलेक्ट्रॉन रख दिया बंध बनाने के लिए, सामने वाले के दस रुपए सामने वाले को देके बंध बना लिया, खुद का क्या नुकसान। एन एच टू के पास खुद के दस रुपए हैं, तो वो सामने वाले को दे रहा है बंध बनाने के लिए खुद के पैसे, तो माइनस तो होगा ना, खुद में से कमी होगी, कमी होगी तो प्लस चार्ज आएगा, इसलिए यहाँ पे एन एच टू पे प्लस है। चलो इधर, ये तो बहुत सिंपल है, ये डबल बॉन्ड जैसे ही यहाँ पे शिफ्ट होगा, इस कार्बन के पांच बंद हो जाएंगे, तो ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। इसके पास से बॉन्ड जा रहा है तो इस पे पॉजिटिव आएगा। बेटा याद रखना, जिसके पास से बॉन्ड जाता है उस पर हमेशा पॉजिटिव आता है, चेक कर लो, जिसके पास से बॉन्ड गया उस पर पॉजिटिव आया, और जिस पर बॉन्ड आता है उस पर नेगेटिव आता है। यहाँ बीच में आ गया डबल बॉन्ड, यहाँ बीच में आ गया डबल बॉन्ड, उसके बाद ये बॉन्ड इस पर शिफ्ट हुआ है तो इस पर आ जाएगा नेगेटिव, ऐसे है ना। बताओ सही है क्या? क्लियर बेटा? डन है क्या? देखो बेटा अब कुछ नहीं है, ये माइनस जैसे ही वापस यहाँ जाएगा, इस कार्बन के पांच बॉन्ड हो रहे होंगे, ये यहाँ शिफ्ट कर जाएगा, खत्म, वापस वही बन जाएगा। अब इधर कंफ्यूजन है, इधर दो ऑप्शन हो सकते हैं, मैं इस बॉन्ड को इधर शिफ्ट करूं या इस बॉन्ड को इधर शिफ्ट करूं। तो ध्यान रखना, यहां इस कार्बन का संकरण है एसपी संकरण, और sp संकरण मैंने आपको कल ही बताया था, ये ज्यादा विद्युत ऋणात्मक होता है। चलो किसी को नहीं भी पता तो मैं बता देता हूं, sp संकरण ये कौन सा वाला संकरण है, ये होगा sp2। अब चाहो तो Ashish Sir के कैप्सूल में लिख लो, जब विद्युत ऋणात्मकता की बात आती है तो sp संकरित कार्बन सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक, उससे कम sp2 और सबसे कम होता है sp3। ठीक है, तो जब विद्युत ऋणात्मकता की बात आएगी तो सबसे ज्यादा विद्युत ऋणात्मक कौन होगा बेटा, sp संकरित कार्बन। कारण समझाऊंगा मैं समय आने पे, ठीक है। तो जो sp, जो कार्बन ज्यादा विद्युत ऋणात्मक है, इलेक्ट्रॉन उसके ऊपर आएंगे, तो यहां पे अपन बॉन्ड को ऐसे शिफ्ट करेंगे, ये यहां शिफ्ट होगा, ये इसके ऊपर शिफ्ट होगा, क्योंकि इसमें दो ऑप्शन है ना अपने पास, अपन ऐसे भी तो शिफ्ट कर सकते हैं बेटा, हमारे पास दो ऑप्शन है, हम ऐसे भी तो शिफ्ट कर सकते हैं, ये यहां जाए और ये इसके ऊपर चला जाए, पर ये गलत होगा। ये गलत क्यों है? क्योंकि कम विद्युत ऋणात्मक के ऊपर इलेक्ट्रॉन नहीं आने चाहिए कभी भी, ज्यादा विद्युत ऋणात्मक के ऊपर इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। लिख लो भले कहां पे कि ज्यादा विद्युत ऋणात्मक पर नेगेटिव शोभा देता है, शोभा देता है मतलब अच्छा लगता है, मतलब स्टेबल होता है। तो जो जितना इलेक्ट्रोनेगेटिव है उस पर नेगेटिव ही अच्छा लगेगा। तो इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? CH ज्यादा विद्युत ऋणात्मक है तो उस पर नेगेटिव ज्यादा अच्छा लगेगा। अब CH ज्यादा विद्युत ऋणात्मक क्यों है सर? ट्रिपल बॉन्ड वाला sp संकरित कार्बन क्यों होता है, ये आपको अलग से बताया जाएगा, परेशान मत हो। चलो अब इसके बाद क्या बनेगा, आप तो वो बनाओ, संरचना बनाओ। अब तो बस संरचना बनेगी बेटा CH2, इसके पास से इलेक्ट्रॉन गया, अब तो आपको याद हो गया होगा, उसमें प्लस आएगा, बीच में आ गया डबल बॉन्ड, इधर ट्रिपल से हो गया डबल, और इस CH पे आ जाएगा नेगेटिव। देखो इस कार्बन के पहले भी चार बॉन्ड थे, एक दो तीन चार, अभी भी कितने, एक दो तीन चार। तो जिस कार्बन के चार बंद होते हैं उस पर कुछ नहीं आता है, इसलिए इन पे कुछ नहीं आ रहा। इन दोनों पे कुछ क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि इन दोनों को आप चेक करो, पहले भी तीन और एक चार, अभी भी दो और दो चार। तो इस कार्बन के, इस कार्बन के, इस कार्बन के, इस कार्बन के पहले भी चार थे, अभी भी चार है, फर्क आ रहा है इसमें और इसमें, इसलिए इनके ऊपर चार्ज आ रहा है। तो जिस कार्बन के चार बंद हो उस पर कभी कोई फर्क आता ही नहीं है, इसके तीन हो उस पर डॉट प्लस या माइनस हो सकता है। मैंने बहुत प्यार से आपको समझाने की कोशिश की है, सारे बंधों के बारे में बताया कि किस प्रकार से कैसे बंध निकल के आ रहा है। अब कमेंट करके बताओ ये समझ में आ गया क्या, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। हाथों पर कर देना कमेंट सेक्शन में कि हाँ सर समझ में आ गया है।
थोड़ा कम आया बट आया, गुड। ठीक है, अब आपको इसका रीज़न समझा दूं, इसका रीज़न क्या है, है ना। अब अगले पेज पे इसका रीज़न समझते हैं, इसका रीज़न क्या है। देखो एक्चुअल में जो विद्युत ऋणात्मकता होती है ना, वो एस कैरेक्टर के समानुपाती होती है। विद्युत ऋणात्मकता जो होती है वो एस कैरेक्टर के समानुपाती होती है। अब एस कैरेक्टर का मतलब क्या होता है समझाता हूँ। अगर सारे बॉन्ड सिंगल हैं, मतलब संकरण है sp3, मतलब एक एस और तीन पी है, तो एस को कितने परसेंट मिला? एस कैरेक्टर लिख रहा हूँ, फिर पी कैरेक्टर लिखूंगा। हंड्रेड को चार पार्ट में डिवाइड करोगे तो एस को मिला पच्चीस परसेंट और पी को मिला पिचहत्तर परसेंट। तो एस कैरेक्टर हुआ पच्चीस परसेंट और पी कैरेक्टर हुआ पिचहत्तर परसेंट। डबल बॉन्ड है तो फिर वो एस पी टू है, तो एक एस है और दो पी है, तो एस को कितना मिला thirty three point thirty three percent और पी को कितना मिला sixty six point sixty six percent. Triple bond है तो एस पी, एक एस और एक पी में बांटना है, तो एस कैरेक्टर हुआ पचास परसेंट, पी कैरेक्टर हुआ पचास परसेंट। अब आप मुझे खुद बताओ, एस कैरेक्टर ज़्यादा, जिसमें जितना ज़्यादा एस कैरेक्टर उसकी विद्युत ऋणात्मकता उतनी ही ज़्यादा। तो इन तीनों से देखो तो सबसे ज़्यादा एस कैरेक्टर किसमें है? एस पी में। तो जब विद्युत ऋणात्मकता की बात आती है तो वो कार्बन जो एस पी संकरित है सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक होता है, फिर एस पी टू, और सबसे कम विद्युत ऋणात्मक होता है एस पी थ्री। सबसे कम विद्युत ऋणात्मक होता है आपका एस पी थ्री। ठीक है बेटा, डन। अब समझ में आ गया। अब केस वन हमने ले लिया था, अब हम लेते हैं इसका केस टू।
केस टू है जब ए पॉजिटिव हो और बी पे या तो लोन पेयर हो या नेगेटिव हो। जैसे एग्जांपल के तौर पे सी एच टू हो प्लस और सामने सी एच टू हो माइनस, तो A plus B minus, C H two हो प्लस और सामने हो एन एच टू, और एन एच टू के ऊपर आपको पता है क्या है, लोन पेयर है। कैसे करेंगे बेटा, ध्यान से देखना, कुछ नहीं होगा, ये यहाँ शिफ्ट कर जाएगा, तो इसने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसको देके बॉन्ड बना लिया, तो इसका लुक्कापन खत्म, क्या बनेगा, C H two double bond C H two, बात खत्म। किसी और का इलेक्ट्रॉन गया है तो इसका नेगेटिव खत्म हो गया, ये लुक्खा था इसके पास इलेक्ट्रॉन आ गया, इसका प्लस खत्म हो गया, यहाँ शिफ्ट करेगा। यहाँ एन एच टू ने दस रुपये खुद के दिए हैं तो सी एच टू का तो प्लस खत्म हो जाएगा, पर वो प्लस किस पे आ जाएगा, एन एच टू पे। अभी मैंने आपको कंसेप्ट समझाया, ये दस रुपये किसी और के थे, देने से फर्क नहीं पड़ रहा, ये दस रुपये इसके खुद के थे तो देने से इसके ऊपर प्लस आ गया। तो ऐसे आपके अनुनादी संरचनाएं बन जाती हैं। डन है क्या, बताइए। अब नन्हे से बच्चों के ऊपर आज के लिए इतना जुर्म काफ़ी है, इससे ज़्यादा करना ठीक नहीं है। तो अभी अब ध्यान सुनना मेरी बात, आपने अनुनाद का पार्ट वन पढ़ा है, एएसपी सर मतलब ashish singh पवार, मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूं, एएसपी सर की आपसे अपेक्षा क्या है बताऊं? एएसपी सर की आपसे अपेक्षा है कि आपको ये लेक्चर 60% तक समझ आना चाहिए। मतलब मैं खुद नहीं एक्सपेक्ट कर रहा कि आपको ये एक बार में 100% आ जाए, 60% आ जाना चाहिए आज जो भी पढ़ा। अब इसका जब पार्ट टू आएगा, पार्ट टू के बाद मैं गारंटी लेता हूं कि आपको 100% समझ में आ जाए। तो आज अगर आपको 60% भी समझ में आ गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये इतनी आशा है मेरी बस। किसी को ज़्यादा भी आ सकता है, हो सकता है किसी को 100% ही आ गया हो, पर मेरी अपेक्षा इतनी है, 100% समझ में आ जाएगा पार्ट टू के बाद। बस इसकी प्रैक्टिस कर लेना आज बैठ करके। जब मैं पार्ट टू पढ़ाऊंगा तो पार्ट वन पूरा रिवाइज कराऊंगा और पार्ट टू होगा दिवाली बाद।
तो आपके पास Organic Chemistry का बैकलॉग खत्म करने का सफिशिएंट टाइम है। आप लोगों का अगर कोई भी किसी भी प्रकार का बैकलॉग चल रहा है तो आप उस बैकलॉग को जल्दी ख़त्म कर लो प्यारे बच्चों, ताकि आप अपनी दिवाली भी अच्छे से मना सकें। अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई बैकलॉग नहीं रहेगा तो जब दिवाली के बाद आप कक्षा में आओगे तो आपकी पढ़ाई भी अच्छे से हो पाएगी, है ना। तो किसी भी बच्चे ने अगर अपना बैकलॉग फिनिश नहीं किया है तो आपको बैकलॉग फिनिश करना, यही आपका होमवर्क है। आपको पूरा IIUPAC रिवाइज करना है और अगर किसी भी बालक का बैकलॉग है तो उसको अपना बैकलॉग खत्म कर लेना है। बस इतना सा काम करके रख लो। दिवाली के बाद जब मिलेंगे तो मैं आपको शानदार तरीके से इसका पार्ट नंबर टू कराऊंगा, फिर अपन आगे और इफेक्ट पढ़ के हाइड्रोकार्बन नाम का चैप्टर भी शुरू करेंगे। ओके, बढ़िया। बाकी दिवाली की छुट्टियां कब तक है क्या है उसकी जानकारी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। आज कमेंट करके बताना मेरे को कितने परसेंट समझ में आया। मेरी उम्मीद तो थी साठ परसेंट, आपको कितना परसेंट आया कमेंट करके बताना। और दूसरी बात, आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो, बस आप एक बात का ध्यान रखें कि दिवाली के ठीक बाद में अपने पेरेंट्स को कह के रख देना कि Ashish Sir का पूरे साल का एक batch आता है जिसकी प्राइस सबसे कम होती है लॉन्चिंग के टाइम पे। Ashish Sir एक बार ही पैसा लेते हैं, उसके बाद पूरे साल पढ़ाते हैं, और अब तो वो कह रहे हैं वो डेढ़ साल पढ़ाएंगे। मतलब जो बच्चा अब एनरोल करेगा वो हमारे साथ साथ इलेवन से ही जेई शुरू करेगा, जेई नीट, और ट्वेल्थ तो करेगा ही करेगा, बोर्ड वोर्ड सब दो हज़ार पच्चीस तक। तो अब मैं बच्चों के लिए डेढ़ साल का एक कोर्स लेके आ रहा हूं इस दिवाली के बाद। अपने पेरेंट्स को कह के रखना पहले से ही, क्योंकि एनरोलमेंट ऐसे होता है बैचेस के अंदर, और फिर सर्वर कॉस्ट बढ़ने के कारण प्राइस भी बढ़ाना पड़ता है। वन एक टाइम पैसा, पढ़ाई पूरे साल, ये ऐसा का सिद्धांत है। अपने पेरेंट्स को पहले क्या क्या रखना कि हमें फटाफट से एनरोल होना है। दूसरी बात, लाइक एंड शेयर करना है, वीडियो को सब्सक्राइब करना। अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हो तो साथ में बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक जरूर कर देना बेटा, क्योंकि अगर आप ऑल पे क्लिक नहीं करोगे ना तो यूट्यूब आपको नोटिफिकेशन नहीं भेजेगा और फिर आपकी क्लासेस मिस हो जाएंगी। ठीक है, बाकी आशा फास्ट ट्रैक की क्लासेस जब स्टार्ट होंगी तो उन बच्चों को भी पढ़ाया जाएगा जो इलेवेंथ में सीरियस है अलग से, और इसलिए मैं आशा दो हज़ार पच्चीस की बात कर रहा हूँ। सही समय आपके लिए। चलिए मिलेंगे, नमस्कार।